Hey guys, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में रिव्यू देने वाला हूं Fire-boltt Astro Smartwatch का। इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको 1.78 इंचेस का AMOLED display देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ कॉलिंग फीचर्स भी प्रोवाइड किए गए हैं। तो इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से बहुत सही रहने वाली है। बाकी एक बार अगर इसके बॉक्स की बात करें तो लॉन्ग बॉक्स में आएगी ये स्मार्ट वॉच। कुछ हाईलाइटेड फीचर्स है और सच में काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग बॉक्स होने वाला है। बाकी अपन एक बार इसके बॉक्स को ओपन करके चेक करते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या कंटेंट्स देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले देखने को मिल जाएगी ये स्मार्ट वॉच, जिसका नाम होने वाला है Fire-boltt Astro, और ये एकदम लेटेस्ट स्मार्ट वॉच होने वाली है। बाकी अपन इसको और कुछ कंटेंट्स एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे और भी कंटेंट्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि यूज़र मैनुअल। और इस वॉच के अंदर अभी तक फायरबोल्ट की वॉचेस में सबसे लॉन्ग यूज़र मैनुअल देखने को मिलेगी। तो इसके अंदर भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। उसी के साथ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी एक चार्जिंग केबल, तो इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको magnetic two pin charging cable provide की गई है, जो कि इस वॉच को आराम से चार्ज कर देगी। उसी के साथ यहाँ पे कुछ कार्ड्स देखने को मिल जाएंगे, जो कि ऑलमोस्ट फायरबोल्ट के सभी प्रोडक्ट्स के साथ देखने को मिलते हैं। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले है वारंटी रजिस्ट्रेशन कार्ड, और इस प्रोडक्ट के साथ आपको वन ईयर की वारंटी देखने को मिल जाएगी। उसी के साथ गाना सब्सक्रिप्शन, बोल्ट में सब्सक्रिप्शन, और उसी के साथ बुक माई शो का कार्ड भी देखने को मिल जाएगा। तो ये सभी कंटेंट्स आपको देखने को मिल जाएंगे इस स्मार्ट वॉच के साथ। बाकी यहाँ पे अगर वॉच की बात करें तो वैसे इस वॉच का मैं गिव अवे भी कर रहा हूँ, और गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए कुछ नहीं करना है, जस्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो और मेरे इस वीडियो के ऊपर एक कमेंट कर दो। जस्ट इतना सा करना है और आप एलिजिबल हो जाओगे गिव अवे जीतने के लिए। ओके, सो वॉच को मैंने ऑन कर दिया है और सबसे पहले अगर बात करें बिल्ट एंड डिजाइन की, तो एक चीज तो मैं जरूर से मेंशन करना चाहूंगा कि ये काफी लाइट वेट स्मार्ट वॉच होने वाली है। यहाँ पे अगर बात की जाए डायल की तो 45.2 mm का डायल देखने को मिल जाता है। उसी के साथ यहाँ पे साइड में एक बटन प्लेस किया गया है और माइक्रोफोन और स्पीकर भी देखने को मिल जाएंगे इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो ये भी एक कॉलिंग वॉच होने वाली है। ओवरऑल इस वॉच के अंदर लाइट वेट मटेरियल का यूज किया गया है, तो इस वॉच का वेट काफी कम होने वाला है। तो जिन लोगों की थिन रिस्ट हो या फिर जिन लोगों की मीडियम रिस्ट हो वो इस वॉच को ले सकते हैं। बाकी स्टेप्स भी इस वॉच के अंदर अच्छी क्वालिटी के देखने को मिल जाएंगे और रिमूवेबल भी होने वाले हैं, यानी कि कोई भी दूसरे स्टेप्स भी लगा सकते हो। तो ओवरऑल कंफर्ट वाइज ये स्मार्ट वॉच बेस्ट रहने वाली है। अगर बात की जाए डिस्प्ले की तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर 1.78 इंचेस का AMOLED display प्रोवाइड किया गया है। उसी के साथ इस वॉच के अंदर 368 बाय 448 पिक्सल्स के रिजोल्यूशन देखने को मिल जाएंगे।
तो ओवरऑल डिस्प्ले की क्वालिटी टॉप नॉच रहने वाली है। बाकी बेजल्स की बात करें तो यहाँ पे टॉप में और साइड्स में कम बेजल्स है, बट नीचे की साइड में हल्के से ज़्यादा बेजल देखने को मिलेंगे, जो कि आप इग्नोर कर सकते हो ब्लैक कलर का कोई वॉच फेस लगा के। तो ब्लैक कलर के वॉच फेस के अंदर कुछ इतने ज़्यादा बेजल्स विजिबल नहीं होते। बाकी डिस्प्ले में एक चीज़ मैं ज़रूर से हाईलाइट करना चाहूँगा कि इस वॉच के अंदर ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी प्रोवाइड की गई है। पीक ब्राइटनेस पे इस वॉच का डिस्प्ले आराम से किसी भी लाइटनिंग कंडीशन में विजिबल हो जाता है, तो उस मामले में इस वॉच का डिस्प्ले बेस्ट रहने वाला है। अगर बात की जाए वॉच फेसेस की तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर इनबिल्ट 10 टू 12 वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे, जो कि सफिशिएंट है। बाकी अगर चाहो तो आप एप्लीकेशन से और भी वॉच फेसेस ऐड कर सकते हो। उसी के साथ ये स्मार्ट वॉच I P sixty seven water resistant भी होने वाली है, यानी कि थोड़ा बहुत पानी वगैरह गिर जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी इसको स्विमिंग करते वक्त यूज करने के लिए रिकमेंड नहीं करूंगा। और यूआई की बात करें तो नीचे की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे कंट्रोल पैनल देखने को मिल जाएगा, राइट की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे एप्लीकेशंस प्रोवाइड किए गए हैं और ये वाली है मेन्यू स्टाइल। बाकी इस वॉच के अंदर एक मेन्यू स्टाइल और देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे लिस्ट स्टाइल है, उसी के साथ प्लेनेट है, उसी के साथ बोर्ड है। तो प्लेनेट वाली मेन्यू स्टाइल आप देख सकते हो कि काफ़ी अच्छी लग रही है। बाकी यहाँ पे अगर स्मूथनेस की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफ़ी स्मूथ डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो आप इस तरीके से स्क्रीन डिस्प्ले के ऊपर क्लिक करके मेन्यू स्टाइल्स को भी चेंज कर सकते हो। बाकी अगर इसमें ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो नोटिफिकेशंस वगैरह देखने को मिल जाएंगे और लेफ्ट की तरफ स्वाइप करने पे कुछ कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएंगे। तो ये सभी कंपोनेंट्स आप डायरेक्टली यहीं से एक्सेस कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पे चाहो तो इसमें ऊपर की तरफ स्वाइप करके और भी डेटा एक्सेस कर सकते हो। तो चलिए अब एक एक करके एप्लीकेशंस चेक कर लेते हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो सबसे पहले यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे और इस स्मार्ट वॉच के अंदर 110 स्पोर्ट्स मोड प्रोवाइड किए गए हैं, जो कि सच में काफ़ी अच्छा नंबर है। और इसके अंदर पेडोमीटर की एक्यूरेसी भी काफ़ी अच्छी आती है, मैंने पर्सनली ट्राई करके देखा है। और यहाँ पे आपको स्टेप्स वगैरह काउंट करके बता देगी ये स्मार्ट वॉच एक्यूरेटली। उसी के साथ यहाँ पे आप डिस्टेंस वगैरह भी चेक कर सकते हो, तो वो सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद इसके अंदर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हार्ट रेट का, और हार्ट रेट को एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे पीछे सेंसर ऑन हो चुका है, तो देखते हैं एयर के अंदर रीडिंग लेता है या फिर नहीं लेता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वैसे तो एयर के अंदर रीडिंग शो नहीं हो रही है, फेल टू मेजर लिखा आ चुका है। तो एयर के अंदर ये स्मार्ट वॉच रीडिंग शो नहीं करती है और इसकी रीडिंग्स को मैंने ऑक्सीमीटर से भी कंपेयर करके देखा है और काफ़ी हद तक इसकी रीडिंग्स मैच करती है। तो वर्किंग हार्ट रेट सेंसर कह सकते हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। उसके बाद है यहाँ पे ब्लड ऑक्सीजन वाला फीचर, तो इसको एक बार चेक कर लेते हैं कि ये किस तरीके से वर्क करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कोई dedicated red light sensor provide नहीं किया गया है, तो इसके एक्यूरेसी को लेकर मैं इतना कुछ कह नहीं सकता।
उसके बाद यहाँ पे है एक्टिविटी, जिसके अंदर आपके सारे रिकॉर्ड्स शो हो जाएंगे। उसके बाद है स्लीप मॉनिटर और ये वर्किंग रहने वाला है और ये आपको एक्यूरेटली कैलकुलेट करके बता देगा स्लीप वगैरह। उसके बाद है ब्लड प्रेशर, तो इसको देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे ब्लड प्रेशर के नाम पे कुछ सेंसर्स है तो सही, पर जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि ब्लड प्रेशर वॉचेस के अंदर वर्क नहीं करता है और पॉसिबल ही नहीं है कि ब्लड प्रेशर मतलब वॉचेस के अंदर मेजर हो जाए, तो ब्लड प्रेशर वर्क नहीं करता, इसके ऊपर आप उतना रिलाई नहीं कर सकते। उसके बाद इसके अंदर एक नया फीचर दिया गया है ब्लड ग्लूकोज का, और इसके लिए अभी मैं इतना कुछ कह नहीं सकता, पहले मैं इसे पर्सनली थोड़े दिन और यूज़ करूँगा, उसके बाद आपको इंस्टाग्राम या फिर यूट्यूब शॉर्ट्स के अंदर अपडेट ज़रूर से दे दूंगा। उसके बाद यहाँ पे एम ई टी सेटिंग्स देखने को मिल जाएगी और ब्रीदिंग के लिए भी गाइड करेगी ये स्मार्ट वॉच, तो इसके हिसाब से ब्रीथ करोगे तो ये हेल्थ बेनिफिट्स आपको हो सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे कॉलिंग वाले फीचर्स। सबसे पहले है यहाँ पे डायल पैड, तो यहाँ पे डायल पैड पे आप किसी को भी कॉल्स वगैरह कर सकते हो। तो मैं एक कॉल करके बताता हूँ।
एयरटेल में आपका स्वागत है। एयरटेल 5G plus अब लाइव है। प्रीपेड सेवाओं के लिए एक दबाएं, पोस्टपेड सेवाओं के लिए दो दबाएं। एक्सट्रीम फाइबर।
तो यहाँ पे अभी मैंने आपको एक सैंपल बताया। और स्पीकर क्वालिटी की बात करें तो स्पीकर लाउड है, क्रिस्प है, क्लियर है और स्पीकर से लेके मेरे को कोई इशू नहीं है। उसके बाद यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कॉन्टैक्ट्स का फीचर और एच बैंड करके इसका एक एप्लीकेशन आता है। तो ये वाला एप्लीकेशन ऐप स्टोर और प्ले स्टोर दोनों पे ही अवेलेबल है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है और आप इसके अंदर कॉन्टैक्ट्स इसके एप्लीकेशन से ऐड कर सकते हो। उसके बाद एक कॉल हिस्ट्री, तो वो भी आप चेक कर सकते हो। उसके बाद इसके अंदर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नोटिफिकेशंस का, तो नोटिफिकेशंस वगैरह भी चेक कर सकते हो। उसके बाद है यहाँ पे म्यूजिक का फीचर, और क्योंकि इस स्मार्ट वॉच के अंदर इनबिल्ट स्पीकर प्रोवाइड किया गया है तो म्यूजिक वगैरह वॉच के अंदर ही सुन सकते हो और फोन के म्यूजिक को कंट्रोल भी कर सकते हो। तो वॉच के अंदर म्यूजिक सुनने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद है यहाँ पे फीमेल हेल्थ ट्रैकिंग वाले फीचर्स, और उसके बाद देखने को मिल जाएगा यहाँ पे रिमोट कैप्चर। पर रिमोट कैप्चर में एक चीज ध्यान रखना कि यहाँ पे आप क्लिक करके भी इमेजेस क्लिक कर सकते हो या फिर वॉच को शेक करके भी इमेजेस ले सकते हो, दोनों ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद है वेदर, और ये चीज मेरे को अच्छी लगी कि इसके अंदर आपका लोकेशन आ जाता है। उसी के साथ यहाँ पे अभी हमारे थोड़ी बारिश चल रही है तो थंडरस्टॉर्म लिखा रहा है, तो इस टाइप से आपको प्रॉपर एनिमेशन के अंदर यहाँ पे प्रॉपर टाइम के साथ और डेट के साथ आपको शो हो जाएगा। तो ओवरऑल ये डेटा आपको काफ़ी हेल्प कर सकता है और ये फीचर मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। उसके बाद यहाँ पे है स्टॉप वॉच, तो इसको एक बार चेक कर लेते हैं।
तो यहाँ पे आप स्टॉप वॉच को भी कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हो, रीसेट भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे टाइमर, और टाइमर में यहाँ पे ऐड पे क्लिक करके देखते हैं तो आप अपने हिसाब से टाइमर वगैरह सेट कर सकते हो। उसके बाद इस वॉच के अंदर है ऑप्शन अलार्म्स का, और अच्छी बात यह है कि अलार्म्स आपको एप्लीकेशन से नहीं लगाने पड़ेंगे, डायरेक्ट वॉच के अंदर ही अलार्म्स लगा सकते हो। तो वॉच के अंदर ही अलार्म लगाना ये एक अच्छा फीचर है और इस वॉच के अंदर ही मिला है अभी तक तो। उसके बाद है टॉर्च, और इस वॉच को एज अ टॉर्च भी यूज़ कर सकते हो। अभी इतना तेज फ्लैश मारा कि आ, मेरे कैमरा भी फोकस नहीं कर पाया। सो टॉर्च के बाद यहाँ पे देखने को मिल जाएगा फाइंड डिवाइस वाला ऑप्शन, और उसके बाद है वॉइस असिस्टेंट। और अगर आपके पास आईओएस है तो इस तरीके से यहाँ पे आपको सीरी फीचर देखने को मिल जाएगा, और अगर एंड्रॉयड है तो आपको देखने को मिल जाएगा गूगल असिस्टेंट। तो ये फीचर आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। उसके बाद है कैलकुलेटर, और इस वॉच को कैलकुलेटर की तरह भी यूज़ कर सकते हो और कैलकुलेशंस वगैरह आराम से कर सकते हो। टच रिस्पॉन्स अच्छा है तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद इस वॉच के अंदर सेटिंग्स देखने को मिल जाएगी, और सेटिंग्स के अंदर आपको पहला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हेल्थ मॉनिटर का। तो आप पर्टिकुलरली अपने हेल्थ को यहाँ से मॉनिटर कर सकते हो। उसके बाद है स्क्रीन डिस्प्ले, जिसके अंदर पहला ऑप्शन है वॉच फेस चेंज करने का। उसके बाद है ब्राइटनेस आप सेट कर सकते हो। स्क्रीन ऑन यहाँ पे आप मैक्सिमम 60 सेकंड्स का सेट कर सकते हो। उसके बाद कुछ मेन्यू स्टाइल्स देखने को मिल जाती है। उसके बाद है यहाँ पे स्विचेस का ऑप्शन, तो यहाँ पे आप गोल्स वगैरह आप अपने सेट कर सकते हो। उसी के साथ सेडिमेंट्री रिमाइंडर वाला भी फीचर है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद इसके अंदर रेस टू वेक गेस्चर भी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद है यहाँ पे नोटिफिकेशंस, तो नोटिफिकेशंस वगैरह आप सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको कौन से एप्लीकेशन की चाहिए और कौन सी एप्लीकेशन की नहीं चाहिए। तो यहाँ से जैसे कि इंस्टाग्राम वगैरह मैं ऑन कर देता हूँ तो इस टाइप से आप सेट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन है लैंग्वेजेस का, और लैंग्वेज आप इंग्लिश ही रखना क्योंकि चेंज हो गई तो बहुत दिक्कत होगी। और उसके बाद है ऐप क्यूआर कोड, तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके इसके एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। और लास्ट में देखने को मिल जाएंगे बेसिक से फीचर्स। तो ओवरऑल ये सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। और लास्ट में अगर बात करूं कंक्लूजन की, तो कंक्लूजन देने से पहले एक बार इसकी प्राइस बता देता हूं जो कि होने वाली है थ्री थाउजेंड रुपीज। तो थ्री थाउजेंड रुपीज के हिसाब से अच्छी डील रह सकती है उन लोगों की जिन लोगों की थिन रिस्ट हो या फिर जिन लोगों को कॉलिंग फीचर्स चाहिए हो, AMOLED display चाहिए हो, और वो भी एक लाइट वेट स्मार्ट वॉच के अंदर। तो ये वॉच उन लोगों के लिए ही बनी है, तो वो लोग इस वॉच को जरूर से परचेस कर सकते हैं। तो AMOLED display plus calling features plus इसके अंदर मेजरली बहुत सारे फीचर्स तो देखने को मिल ही रहे हैं, तो इस वॉच को आप जरूर से कंसिडर कर सकते हो। बाकी गिव अवे में पार्टिसिपेट जरूर से कर लेना। और उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।